हेलो दोस्तों आपका स्वागत रेक नए वीडियो में आज की शूड़ों में आपको बताने हुआ हूँ भी वो टी टू प्रो फाइब जिमें किस तरह से लॉक स्क्रीन पे नाम लिख सकते हैं और अल्बेज ऑन स्क्रीन सेटिंग कर सकते हैं दोस्तों आप अपके मोबाइल पर बहुंस्तों तो आप अपलिकेशन डाउलूड कर लिजे और इस तरह से अज में डिखने बिदे और आपकी स्क्रीन पर चाहते हो कि टाइम दिखाई दे आपकी बैटरी दिखाई दे कितना परसेंट चार्ज है या आप अपने मोबाइल के स्क्रीन पर चाहते हो टाइम डेट इस अब दिखाई दे स्क्रीन लॉक होने के बाद स्क्रीन बंद होने के बाद भी आपकी स्क्रीन प प्लेस्टोर से दोस्तों आपको क्या करना है अप्लिकेशन डाउनलूड कर लेना है और जैसे आपकी मोबाइल में डाउनलूड हो जाता है डाउनलूड होने के बाद दोस्तों दोचार परमीशन का आता है तो आपको क्या करना है परमीशन देने के बाद कुछ सेटिंग है व डाउनलोड हो गया मैं इसको ओपन करता हूं अप्लिकेशन को और ओपन करने के बाद दिखाता हूं किस तरह से आपको परमिशन देना है चलिए हमारा अप्लिकेशन ओपन करता हूं यहाँ पर accept पे ok करदेना आपको, चलिए हमने accept पर एक बार क्लिक करता हूँ यहाँ पर allow करदेना है आपको, तो मैं यहाँ पर allow करदेता हूँ allow करने एक बाद सिद्ध हो, आजाएगा आपके application वाला option में जहां से आपको permission देना है कि आप यूज कर सके इस तरह permission में ने दे दिया फिर से एक बर allow मांग रहा है तो चलिए हम notification के लिए तो यहां पे एक बर और आपको permission देना पड़ेगा चलिए यहां से भी हम notification वाला पर भी allow कर दिये ठीक है यहां से दो जगे से आपने permission दे दिया इस तरह आपको भी दे देना है चलिए आगे की setting आपको बताता हूं केसिं डाउनलोड कर लेती हो सेम् आपके मुबाइल में इस तरह का interface आपको सो होना शुरू हो जाएगा तो दोस्तों जैसे आपको इस तरह का इंटरफेस चालू हो जाता है तो आपको क्या करना सब से ऊपर दिया है उसम कैसे Student service में घ्लिक करना है दूसरा दोस्तो दे दिया है watch watch face कस्टमाइज दोस्तों चलिए दूसरा ओपशन पर क्लिक करते हैं दो आपको दूसरा ओप्शन पर क्लिक करके अंदर आ जाना है तो यहां पर दिया इसका इसाइज आप जो आपकी मोबाईल के श्क्रीन पर मतलब जो घड़ी दिखाई देगा वाच उसकी साइज आप कितना बड़ा छोटा रखना चाहते हैं अपने इसाब से आप एड़िस्ट करके सेट कर सकते हैं पहला हो गया दूफरा दिखा रहा है दोस्तों यहां पर आपके घड़ी का कलर आप कौन से घड़ी का कलर रखना चाहते हैं उस परकार से दोस्तों आप अपने घड़ी का कलर रख सकते हैं जिस चलिए हमने पहला नंबर पर क्लिक किया पहला ही रहने देते ठीक हैं यह पहला हो गया और दूसरा आ रहा है दोस्तों जो आपकी मोबाइल में वाच यानि की गहड़ी जो लिखा रहेगा एक घंटा जैसे कि टाइम लिखा रहता है एक बच के 35 मिनट अगर टाइम का भी आप कलर चेंज करना चाहते हैं तो यहां पर दिया ओप्शन दोस्तों यहां पर कलर आप अपने हिसाब से तो चलिए हम इसमें गृण रखें गृण रहने देते ठीक है इस तीसरा आता है दोस्तों मिनट यानि कि मालेज एक बच के 35 मिनट हो रहा है अगर उसका मिनट का कलर आप चेंज करना चाहते हैं तो यहां से आप अपने उस मिनट का कलर अपने हिसाब से अर्जेस्ट करके सल करेगा दोस्तों यहां पर नीचे दिया है इस पर आपको परमिशन दे देना है फिर आपके मोबाइल में चालो हो जाएगा फिर बेक आजाते बेक आजाने बाद दोस्तों आपको ऊपर दिया है एक कॉल वाला और वाच का दोस्तों यहां पर इस सब घड़ी दिया हुआ है इस तरह से आप अपने मोबाइल की स्क्रीन में शेट कर सकते हैं पहला है दूसरा नीचे आपको यह सब पेड है इस अब में आपको पैसा भरना पढ़ेगा पर यह वाला घड़ी है फिलाल दो फ्री है तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूं क्लिक करने के अगर आप अपने नाम लिखना चाहते हैं तो नाम भी कर सकते हैं तो डीन साइज आप सबस्यांस कर सकते हैं अगर तो अपने घंटे का है यानिकि कितना घंटा कितना हो रहा ह वह चेंज कर सकते हैं फिर आपको नीचे आ जाना है यहां पर दिया है on screen memo यानि कि screen पर जो भी अपना नाम लिखना चाहते तो यहां架े आप दोस्तों फिलाल मेंने लिखा टेकनिकल आर्जम तो दोस्तो इस तरह आप अपनी जगह इसके जगह पर औपना नाम लिख सकते हैं चैसे आप अपने ऩ्क्रीन बन करेंगे तो वहां पो इसा कुऩ तो आपकी इसक्रीन पर नाम दिखाई Spotify दोस्तो इस तरह से आप अपना नाम लिख सकते हो। और यहां पे टेक्स का Color दिया है, आप जो Color चाहिए वह Color आप सेट कर सकते हो। फिरह मैं पीला कर देता हूँ। दोस्तो अब मैं आपको दिखाता हूँ अपने स्क्रीन पे, दोस्तों, आप मेरे स्क्रीन पर देख रहे हैं किस तरह से color दिखाई दे रहा है? किस तरह से set हो गए? तो दोस्तों आपकी mobile पर भी ऐसे show करेगा तो आप application डाउलोड कर लिजे और इस तरह से setting कर लिजे, फिर आपको अपने screen पर अपने स्क्रीन पर सब दिखाई देगा